आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न दिया गया मैग्नीशियम की आयनन ऊर्जा पोटेशियम की अपेक्षाकृत उच्च क्यों होती है? ठीक है, चलिए देखते हैं। तो हमारा जो मैग्नीशियम है ये हमारा दूसरे समूह में आता है, ठीक है। दूसरे समूह में क्या क्या आता है? बेरिलियम, फिर मैग्नीशियम, फिर कैल्शियम, फिर स्ट्रोंटियम, फिर बेरियम, ठीक है। और पहले समूह में हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ हाइड्रोजन रहता है, फिर लिथियम रहता है, फिर सोडियम, फिर पोटेशियम, रूबिडियम, फिर सीजियम। देखिए यहाँ पर हमारे बात किया जा रहा है मैग्नीशियम और पोटेशियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम की। ये हमारा देखिए ये मैग्नीशियम है यहाँ पर और ये हमारा पोटेशियम है, ठीक है। और पूछा जा रहा है हमें आयनन ऊर्जा की बात, ठीक। तो हम आपको एक बात बता दें कि हम जब भी आवर्त सारणी में बाएं से दाएं जाते हैं तो जो आयनन ऊर्जा होती है, ठीक है, ठीक, आयनन ऊर्जा जो होती है वो क्या होती है, वो बढ़ती है, ठीक है। लेकिन आप आवर्त सारणी में जब ऊपर से नीचे जाते हैं किसी वर्ग में, तब जो आयनन ऊर्जा होती है वो क्या होती है, तब आयनन ऊर्जा घटती है, ठीक है, आयनन ऊर्जा घटने लगती है, ठीक है। देखिए और आयनन ऊर्जा का मतलब क्या होता है, ठीक है, ठीक है, आयनन ऊर्जा का मतलब ये होता है कि किसी भी परमाणु में से, जैसे हमने एक ये परमाणु बनाया, ठीक है, ठीक है, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और ये हमने बना दिया यहाँ पर नाभिक, धन आवेश है इसके पास, ठीक है, नाभिक पर धन आवेश होता है। तो किसी भी परमाणु में से मान लो एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, ठीक है, तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए इसको कुछ ऊर्जा देनी पड़ेगी, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जितनी ऊर्जा लगेगी, जब ऊर्जा दोगे मतलब निकालने में इलेक्ट्रॉन को ऊर्जा लगेगी, तो उसी ऊर्जा को क्या बोलेंगे, आयनन ऊर्जा बोलेंगे, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन निकालने में जितनी ऊर्जा खर्च होती है उसी को हम बोलते हैं आयनन ऊर्जा, ठीक है। और आयनन ऊर्जा को आई से ऐसे दर्शाएंगे। यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकालना तो आई वन बोल देंगे, आयनन ऊर्जा एक। अगर मान लो एक एक करके इलेक्ट्रॉन निकालते, यहाँ दो इलेक्ट्रॉन होता, तब एक निकालते फिर दूसरा निकालते तो आई टू। देखिए यहाँ इलेक्ट्रॉन निकालने की जरूरत क्या थी, इसने इलेक्ट्रॉन इसलिए निकाले इस परमाणु ने क्योंकि इसको अपना अष्टक पूर्ण करना था। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा तो यहाँ पर आठ इलेक्ट्रॉन रह जाएगा, ठीक है। इसलिए क्या करता है, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन को निकालता है, ठीक। चलिए अब यहाँ पर जैसे हमारा मैग्नीशियम और पोटेशियम है, तो पोटेशियम का हमें परमाणु क्रमांक पता उन्नीस होता है और मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक बारह होता है, ठीक है। मैग्नीशियम का बाहरी कोष में कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो, क्योंकि समूह दो में और ये पहले समूह में तो बाहरी कोष में एक इलेक्ट्रॉन है। तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा, यानी कि आई वन लगेगा, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा पहले आई वन, ठीक है, फिर आई टू, फिर दूसरा इलेक्ट्रॉन निकालेगा आई टू लगा के, दूसरी आयनन ऊर्जा लगा के, ठीक है, दो बार आयनन ऊर्जा इसमें लगेगी, ठीक, क्योंकि बाहरी कोष में इसके दो इलेक्ट्रॉन, इसके बाहरी कोष में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और हमें पता भी है आयनन ऊर्जा बाएं से दाएं जाते वक्त बढ़ रही है, ठीक। तो और यहाँ पर तो क्या होगा, मैग्नीशियम की आयनन ऊर्जा पोटेशियम, पूछा जा रहा है मैग्नीशियम की आयनन ऊर्जा पोटेशियम के अपेक्षाकृत उच्च क्यों होती है? इसीलिए उच्च होती है क्योंकि इसमें दो इलेक्ट्रॉन है। अगर मैं डायग्राम बना के आपको समझाऊं तो देखिए, ये जैसे हमारा मैग्नीशियम का हमने परमाणु बना दिया, ठीक है, ठीक है, यह जो मैग्नीशियम है हमारा बारह है, यानी दो कॉमा आठ कॉमा दो, बाहरी कोष में दो इलेक्ट्रॉन, एक और दो, फिर उसके बाद आठ है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर यहाँ पर दो, एक और दो, यहाँ पर धन आवेश नाभिक में, ठीक है, ठीक, ये हमारा मैग्नीशियम है। अब हम यहीं पर बनाते हैं पोटेशियम को, ठीक, तो यहाँ जो पोटेशियम है, ठीक है, दो कॉमा आठ कॉमा आठ कॉमा एक, ठीक है, आठ उन्नीस क्योंकि परमाणु क्रमांक होता है इसका, तो आठ दो दस आठ अठारह एक उन्नीस, तो यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन, एक और दो, फिर यहाँ पर आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर यहाँ पर आठ इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इसको एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, सिर्फ एक बार ऊर्जा लगेगी, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन पहले निकालेगा, फिर दोबारा एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा, यहाँ आई ई वन और यहाँ आई टू, यहाँ पर आई ई वन सिर्फ लगेगा, एक ही बार इलेक्ट्रॉन को निकालना रहेगा, ठीक। और ऐसा क्यों होता है, ठीक, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि जो परमाणु आकार होता है, हमें पता है कि ऊपर से नीचे जाते वक्त क्या होता है, परमाणु आकार बढ़ता है, लेकिन बाएं से दाएं जाते वक्त परमाणु आकार कम हो जाता है, और इसका परमाणु आकार कम है, ठीक है, तो जब परमाणु आकार कम होगा तो वहां पर आकर्षण बल ज़्यादा होगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन और धनावेश के बीच में। और जब परमाणु आकार क्या होगा, जब परमाणु आकार बड़ा होगा तो वहां पर आकर्षण बल कम होगा और इलेक्ट्रॉन आसानी से निकल जाएगा। लेकिन यहाँ पर सिर्फ तीन कोष है तो ज़्यादा आकर्षित है, ठीक है, ज़्यादा तेज, ज़्यादा मतलब प्रबल आकर्षण बल से आकर्षित है ये दोनों इलेक्ट्रॉन बाहरी कोष वाले, तो इनको निकालना टफ होगा, कठिन होगा। तो दो बार दो इलेक्ट्रॉन को निकालना तो पहले एक एक करके इलेक्ट्रॉन निकलेगा, इसलिए आयनन ऊर्जा ज़्यादा लगेगी, ठीक। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।